दिल्ली की चुनी हुई सरकार, आम आदमी पार्टी की सरकार, अरविंद केजरीवाल की सरकार के खिलाफ एक बहुत बड़ा राजनेतिक शड्यंत्र प्लान किया जा रहा है। हमें विश्वस्निय सूत्रों से पता चला है कि आने वाले कुछ दिनों में केंद्र सरकार, भारतिय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाने वाली है। इसके कई संकेत पिछले कुछ दिनों से दिख रहे हैं, हम पिछले कई दिनों से देख रहे हैं कि दिल्ली में किसी भी अफसर की पोस्टिंग नहीं हो रही है। जो IAS अफसर हैं उनकी पोस्टिंग MHA द्वारा कंट्रोल होती है लेकिन पिछले कई महीनों से किसी भी senior IAS अफसर की पोस्टिंग दिल्नी में नहीं होती है दूसरी बात दिल्नी के अंदर कई विभाग खाली हैं वहाँ पर अफसर पोस्टिंग नहीं हैं लेकिन फिर भी दिल्नी के अंदर किसी भी अफसर को नहीं लगाया जा रहा हूँ तीसरी बात LG साहब पिछले एक हफ़ते से MH को बार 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 बिना किसी कारण के दिल्ली सरकार को लेके चिठियां लिख रहे हैं कहते हैं कि मंतरीगर्ण मीटिंग में नहीं आते कहते हैं कि मुझे चर्चा करनी है वो उस मैंने मीटिंग पर बुला रहा हूँ ये मीटिंग में नहीं आ रहे हैं ये वही LG साहब हैं जो कोट में खड़े होके कहते हैं कि जी ये ट्रांसफर्ट सब्जिक्ट है मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है तो जब आप कोट में कहते हैं कि आपका पानी के मुद्दे से पल्यूशन के मुद्दे से कोई लेना देना नहीं है जब वो ट्रांसफर्ट subject है तो आप MHA में उसके बारे में चिठी क्यों लिख रहे हैं चौथा दिल्ली सरकार के अफसरों ने model code of conduct का बहाना बना कर किसी भी meeting में आना बंद कर दिया है चाहे वो कितने ही important मुद्दे पर हो आखरी चीज हमने देखा कि किस तरह से एक 200 साल पुराने केस को उठा कर दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल के निजी सचिव को बर्खास कर दिया तो ये सारे लक्षन दिखा रही है कि एक बहुत बड़ी साज़िश हो रही है दिल्ली की सरकार को गिराने की साज़िश हो रही है अर्विंद केजरिवाल की सरकार को गिराने की साजिश हो रही है और दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाने की साजिश हो रही है मैं दिल्ली के लोगों को भी बताना चाहती हूँ कि आपको इन राजनेतिक साजिशों से डरने की जरूरत नहीं है जब तक अर्विंद केजरीवाल जी दिल्ली के बेटे के तौर पे खड़े हैं चाहे वो जेल के अंदर हो चाहे वो जेल के बाहर हो वो दिल्ली वालों के हक की लड़ाई लड़ते रहेंगे चाहे हमें इस लड़ाई को सड़क पर लड़ना पड़े चाहे हमें इस लड़ाई को संसद में लड़ना पड़े लेकिन दिल्नी वालों को उनका हक मिलके रहेगा